Hello everyone, today in this video we will discuss one case law of Indian Constitution. The name of the case is UNR Rao versus Indira Gandhi. इस केस के फैक्ट ऐसे हैं कि इसमें जो लोकसभा है जिसको हेड कर रही थी प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी, वो लोकसभा डिजोल्व हो जाती है, ठीक है। वो लोकसभा डिजोल्व होने के बाद भी prime minister Indira Gandhi along with her council of minister she was still holding in office. Office कौन सा? कि वो she still holding the office of cabinet minister या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। तो इस केस में जो UNR Rao है वो एक रिट पिटीशन डालते हैं। रिट पिटीशन कौन सी? क्यो वारंटो, जिसमें ये पूछते हैं ना हम किसी पब्लिक ऑफिस से कि by which authority you are holding this particular office. तो क्यो वारंटो रिट लगाती हैं सुप्रीम कोर्ट में। और तो सुप्रीम कोर्ट ये बोलती है कि भाई जो ये ऑफिस होल्ड कर रही हैं, क्योंकि तो रिजाइन डिजोल्व हो चुकी है, डिजोल्व होने के बाद भी how she can hold. तब सुप्रीम कोर्ट ने दो पर्टिकुलर जो आर्टिकल है हमारे 53(1 और आर्टिकल 74 क्लोज 1, इन दोनों को डील किया। तो मैं एक बार आपको पहले वो दोनों आर्टिकल दिखाता हूँ, ठीक है। तो एक बार आर्टिकल 53 देखो। 53 says executive power of the union, 52 says कि there shall be president of India, and 53 में बता रखी है प्रेसिडेंट की एग्जीक्यूटिव पावर। तो ये बोलते हैं 51, 53 क्लोज 1 बोलते हैं कि भाई the executive power of the union shall be, the word देखो यहाँ पे क्या है, shall be vested in the president and shall be exercised by him either directly or through the officer subordinate to him. Officer subordinate to him कौन से होते हैं? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। या तो वो खुद करेगा या फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से करेगा। तो जो ये UNR Rao थे, इनकी जो, जो प्ली थी कि भाई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर तो है ही नहीं, क्योंकि लोकसभा तो डिजोल्व हो चुकी है। लोकसभा डिजोल्व होने के बाद भी how she can be the prime minister of India, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट जाती है section sorry article 74 clause 1 पे, यहाँ पे कहती है there shall be a council of minister with the prime minister at the head to aid and advise the president who shall in exercise the function, जो भी है, ठीक है। मतलब इसमें यहाँ पे भी वर्ड दे रखा है सेल। सेल का मतलब मैंडेटरी है कि हमेशा जो भी हमेशा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी। तो जो हमारे ये पिटिशनर थे इस, इस केस के अंदर, इन्होंने रिट डाली थी UNR Rao, वो ये बोलते हैं कि 74 में जो ये सेल है ना, इसको आप मे रीड करो, ठीक है, इसको सेल मत रीड करो, इसको मे रीड करो, क्योंकि लोकसभा तो अभी डिजोल्व हो चुकी है, लोकसभा डिजोल्व है तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर तो है ही नहीं। जब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है ही नहीं तो ये इसको प्रेसिडेंट को एडवाइस क्या करेंगे, ठीक है। तो ये था इनका कंटेंशन, किसका, जो ये हमारे जिन्होंने रिट पिटिशन डाली थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट बोलती है, सुप्रीम कोर्ट का जो इंटरप्रिटेशन देखो, सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रेट किया कि भाई जो सेल था ना वो 74 के अंदर, उसको सेल ही पढ़ा जाएगा। क्यों पढ़ा जाएगा, उसका एक कारण है।
आप कहते हो कि जो ये सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स हैं, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हैं, ये इसको प्रेसिडेंट को अपनी एड एंड एडवाइस नहीं देते हैं, वो डायरेक्टली गवर्न कर रहा है अपने आप से ही। यदि प्रेसिडेंट, इसके उन्होंने दो इंटरप्रिटेशन निकाले। पहला इंटरप्रिटेशन कहता है यदि प्रेसिडेंट खुद से ही सारी गवर्नमेंट को डील कर रहा है, लीड कर रहा है, सारे डिसीजन खुद से ही ले रहा है, तो जो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है कि हमारा पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगी, ये तो उसका उल्टा हो गया, क्योंकि सारे जो जितनी भी पावर्स हैं सारी प्रेसिडेंट के पास आ गई सारी पावर, तो presidential form of government government बन गई, तो जो कि एक बेसिक स्ट्रक्चर जो द कॉन्स्टिट्यूशन का एक वायलेशन हो गया। तो प्रेसिडेंशियल फॉर्म तो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में है ही नहीं। तो तो इसका एक फर्स्ट इंटरप्रिटेशन ये निकाला कि वो डायरेक्टली तो कभी भी वो कर नहीं सकता, कि यदि वो डायरेक्टली करेगा तो पार्लियामेंट्री फॉर्म जो गवर्नमेंट है वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बन जाती है। और जो नेक्स्ट पॉइंट उन्होंने बोला कि भाई आप एक बंदे के पास इतनी सारी पावर दे दोगे, दूसरा इंटरप्रिटेशन कि प्रेसिडेंट के पास सारी पावर आ जाएंगी तो वो एक ऑटोक्रेट इंसान भी बन सकता है। क्यों? क्योंकि भाई लोकसभा तो है ही नहीं आपकी, और बिना लोकसभा के प्रेसिडेंट को हटाना नामुमकिन है। क्यों? क्योंकि इसकी इम्पीचमेंट में टू थर्ड ऑफ दी जो भी रेजोल्यूशन चाहिए है पास होना चाहिए, two third of the present and voting plus जो भी स्पेशल मेजोरिटी है वो चाहिए, लोकसभा की भी और राज्यसभा की भी। क्योंकि लोकसभा तो है ही नहीं तो इसको तो इम्पीच कभी किया नहीं जा सकता। प्लस में ही the supreme commander of the all the three three forces, armed forces, तो इसके पास तीनों सेनाएं भी हैं, तो एक ऑटोक्रेट ऑटोक्रेट आदमी होगा तो अपनी पावर का मिसयूज़ कर सकता है। तो इसीलिए हम कभी भी यहाँ पे जो वर्ड दे रखा है डायरेक्टली इसको यूज़ नहीं करेंगे। जो ऑफिसर सबॉर्डिनेट टू हिम है ये हमेशा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से ही डील करे जाएगा, ठीक है। तो जहाँ पे 74 है, यहाँ पे जो सेल है ये word it has to be treated as shall. बेशक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हमारी डिजोल्व हो चुकी हो, लोकसभा डिजोल्व हो चुकी हो, council of minister still will still be there, ये हमेशा वहाँ, ये वहाँ पे हमेशा रहेंगे जब तक नई लोकसभा नहीं आ जाती। लेकिन जो ये पोस्ट है ये कभी नई पॉलिसी फॉर्म फ्रेम नहीं करेंगे, बस इस चीज़ का ऊपर चेक एंड बैलेंस होगा कि ये नई पॉलिसी नहीं बनाएंगे, ठीक है। तो इसकी जो, जो एक केस था इसमें तो सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा कि प्रेसिडेंट जो हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड के ऊपर ही काम करेंगे, यदि लोकसभा डिजोल्व है तो कोई भी नई पॉलिसी नहीं बनाएंगे। और वही चीज़ जो मैंने अभी डिस्कस करी कि इस 53 क्लोज 1 में जो प्रेसिडेंट है उसके पास जो एग्जीक्यूटिव पावर है, यदि वो सेल्फ से करते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन के दो इंटरप्रिटेशन निकल सकते हैं। पहला कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बन जाएगी जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मना कर रखा है, और सेकंड ये जो बंदा है president he may turn into एक ऑटोक्रेट जिसके पास तीनों फोर्सेज हैं, he will be the most powerful person of this country and इसको रिमूव करना इट विल बी इम्पॉसिबल. क्यों? क्योंकि नो लोकसभा इज़ देयर, ठीक है। तो इसकी जो रिट पिटीशन थी वो खारिज हो चुकी है। So that's all in this video, see in the next, thank you.